इस हमले के पीछे इसराइल का हाथ बताया है हाला कि इसराइल ने इस पर फिल हाल चुपी साधी हुई है इस हमले की जिम्मधारी लेने से बच रहा है दावा है कि इरानी दूत आवास पर हमला कर इसराइल से बहुत बड़ी चूप हो गई है महीं प्रतिशोद की आग में जुलस रहे इरान ने भी तूरंद तीखी प्रतिक्रिया देते हुए इसराइल से इस हमले का बदला लेने की कसम खाई है जाहेदी के जनाजे में शामिल हुए इरान के सेना प्रमुक जनरल मुहम्मद बागेरी ने हुमकार भरी है उन्होंने कहा है कि इरान ये तै करेगा कि बदला कब और कैसे लेना है उन्होंने कहा कि ओपरेशन का समय प्रकार और योजना हम बनाएंगे और ये इस तरह की होगी कि इसराइल अपने किये पर पश्टाएगा ये निश्चित होगा बता दे कि एरान ने टैश में आकर इसराइल को धमकी नहीं दी है बलकि खतरनाक हथियारों का ट्रिगर लिए बैठे एरान के पास वाकई तबाही मचाने वाले हथियार हैं ये इरान के खुखार हथियार लाल सागर को पार कर इसराइल पर हमला करने का भी माद़ा रखते हैं इरानी समाचार एजनसी आईस एने ने अपनी रिपोर्ट में खुलासा किया कि अगर इसराइल और इरान में जंग होती है तो इरान के पास लंबी दूरी के कई खतरनाक हत्यारों का जखीरा है, जो कि इसराइल का नक्षा बदलने का दम खम रखते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक एरान के पास इसराइली सरजमी पर हमला करने के लिए पर्याप्त दूरी वाली नौ परकार की मिसाइले हैं। न्यूज अजनसी ने कई एरानी बेलेस्टिक मिसाइलों का खुलासा किया है। ऐसा दावा किया जा रहा है कि इरान ड्रोन और क्रूज मिसाइलों की मदद से हमले की योजना बना रहा है। से 14 मैक है हुर्रम शहर 4 और्फ खैबर मिसाइल जो की मैक 5 की रफतार से 2000 किलो मीटर की दूरी तक निशाना लगाने में सक्षम है E.M.A.D. मिसाइल 2 से 7 मैक की रफतार से 2000 किलो मीटर की दूरी तक लक्षे को भेदने की शमता रखती है शहाब 3 मिसाइल मैक 7 की स्पीड से 2000 किलो मीटर तक दुश्मन पर हमला करने में सक्षम है कादर मिसाइल मैक 9 की रफतार और 1950 किलो मीटर तक लक्षे पर निशाना लगाने का मादा रखती है वहीं पावे मिसाइल 900 किलो मीटर पती घंटे की रफतार से 1650 किलो मीटर की रेंज में हमला करने में सक्षम है खैबर शिकन मिसाइल 1450 किलो मीटर तक दुश्मन को भेदने में सक्षम है दावा है कि ये 5000 किलो मीटर पती घंटे की रफतार से जा सकती है फते टू मिसाइल मैक 5 की रफतार और 1400 किलो मीटर तक दुश्मन के ठिकाने को निशाना लगाने में सक्षम है हाज कासिम मिसाइल मैक 5 की रफ़तार से चलने वाली ये मिसाइल 1400 किलोमीटर की दूरी तक दुश्मन के ठिकाने को निशाना बना सकती है मालूम हो की दूतावास पर हमले के बाद से एरान बौखलाया हुआ है वहीं इरानी राश्पती इबराहिम राइसी ने भी तल्क लहजे में इसराइल को हमले के लिए भारी कीमत चुकाने की नसीहत दी है इसके अलावा टॉप इरानी मिलिटरी एडवाईजर जनरल रहीम सफवी ने चेताते हुए कहा कि हमले के बाद से इसराइल का कोई भी दूतावास अब सुरक्षित नहीं है इरान इसराइल को दूतावास के हमले का आई ना दिखाने का आम मादा रखता है बढ़े रखता है